श्रीलंका का सियासी बहरान मज़ीद गहराया। Opposition ने इत्तेहादी हुकूमत की तजवीज़ मुस्तरद कर दी। पूरे मुल्क में मुज़ाहरों का सिलसिला जारी। आदाब नाजरीन, मैं Farha Jabeen Baseerat Online में आप सबका इस्तकबाल करती हूँ। श्रीलंका इन दिनों अपनी तारीख के बदतरीन माशी बहरान से दो चार है। सदर गोटाबाया राजापक्से की क़यादत पर से लोगों का एतमाद उठ चुका है। ऐसे में जहां मुल्क भर में हुकूमत मुखालिफ एहतजाजी मुजाहरे हो रहे हैं, वहीं Opposition ने पीर के रोज़ एक बार फिर हुकूमत से इस्तीफ़ा देने का मुतालबा दोहराया है। इससे कबल सदारती दफ्तर से जारी एक बयान में कहा गया है कि सदर ने पार्लिमान में नुमाइंदगी करने वाली तमाम सियासी जमातों को मदऊ किया है कि वो इस कौमी बहरान का हल तलाश करने के लिए एक साथ मिलकर वज़ारती अहदे कबूल करें। सबसे बड़े Opposition इत्तेहाद एस जे बी ने इस तजवीज़ को मुस्तरद कर दिया। एस जे बी के अहदेदार रंजीत मदम्मा बिंद्रा ने खबर रसा एजेंसी एसोसिएटेड प्रेस को बताया, इस मुल्क के अवाम चाहते हैं कि गोटाबाया और पूरी राजापक्से फैमिली इक़्तिदार छोड़ दे और हम अवाम की ख्वाहिश के ख़िलाफ़ नहीं जा सकते और हम बदउनवान अफराद के साथ मिलकर काम नहीं कर सकते। बाएं बाजू की जमात पीपल्स लिबरेशन फ्रंट ने भी तजवीज़ को ठुकराते हुए राजापक्से और उनके ख़ानदान से फ़ौरन इक़्तिदार छोड़ देने की अपील की। पार्टी के रुकन पार्लिमान अनुरा दिसानायका ने कहा, अगर गोटाबाया ये सोचते हैं कि Opposition अरकान उनकी हुकूमत में शामिल होंगे तो वो यकीनन पागल होंगे। एक दीगर Opposition जमात तमिल नेशनल अलायंस ने भी इत्तेहादी हुकूमत की तजवीज़ को मुस्तरद कर दिया। टी एन ए के तर्जुमान और रुकन पार्लिमान अब्राहम समानथिरन ने कहा, ये बकवास है और उनके इस्तीफ़ा का मुतालबा करने वाले अवाम मज़ीद मुश्तइल होंगे। मुल्क गिर इमरजेंसी और कर्फ्यू के ख़िलाफ़ वर्जी करते हुए इतवार के रोज़ हज़ारों अफराद सड़कों पर निकल आए थे, जिसके बाद गोटाबाया काबीना के तमाम छब्बीस वज़रा ने इस्तीफ़ा दे दिया था। इस्तीफ़ा देने वालों में गोटाबाया राजापक्से के दो भाई वज़ीर ख़जाना बासिल राजापक्से और वज़ीर आबपाशी चामल राजापक्से शामिल थे। वज़ीर आज़म के बेटे और स्पोर्ट्स के वज़ीर ना, नामल राजापक्से ने भी इस्तीफ़ा दे दिया था। राजापक्से ख़ानदान के अफराद और दीगर काबीनी वज़रा के इस्तीफ़ों को अवाम की नाराज़गी और गुस्से को कम करने की कोशिश करार दिया जा रहा है। नाज़रीन कराम, इस दौरान पूरे मुल्क में मुज़ाहरों का सिलसिला जारी है। पीर के रोज़ मुज़ाहिरीन ने जनूबी श्रीलंका में राजापक्से ख़ानदान के घर की जानिब मार्च की करने की कोशिश की, लेकिन पुलिस ने वाटर कैनन इस्तेमाल करके उन्हें मुंतशिर कर दिया। कर्ज़ के बोझ तले दबे हुए श्रीलंका पर दो हज़ार उन्नीस से ही राजापक्से ख़ानदान की हुकूमत है। हुकूमत में राजापक्से ख़ानदान के मुतअद्दिद अफराद वज़ारती अहदों पर फ़ाइज़ हैं। गैर मुल्की ज़र मुबादला की कमी की वजह से श्रीलंका ईंधन और दीगर ज़रूरी अशिया की दरामदात के लिए अदायगी करने में मुश्किलात से दो चार है। मुल्क में जहां लाजमी अशिया की किल्लत पैदा हो गई है, वहीं घंटों तक बिजली गायब रहती है। सदर राजापक्से के अपने अहदे से दस्तबरदार हो जाने के मुतालबे में शिद्दत आने के बाद उन्होंने जुम्मे की रात को मुल्क में इमरजेंसी नाफिज करने का ऐलान कर दिया। हुकूमत ने मुल्क गिर कर्फ्यू भी नाफिज कर दिया था, ताहम पीर के रोज़ से उठा लिया गया। हुकाम ने फेसबुक, ट्विटर, यूट्यूब, व्हाट्सएप और दीगर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म तक रसाई भी कई घंटों तक मुबीना तौर पर रोक दी थी। नाज़रीन कराम, इस तरह की ताज़ा तरीन खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल Baseerat Online से जुड़े रहिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स कीजिए। हमारे फेसबुक पेज को लाइक कीजिए, हमारे ट्विटर हैंडल को फॉलो कीजिए। शुक्रिया, खुदा हाफ़िज़।